तो फ्रेंड्स, आपको यह भी पता होगा कि University of Hyderabad is not only for this anthropology, social science and science subjects. It is very well known institute for Urdu, for Hindi and हमारे पास नहीं आ पाए तेलुगु भी लोग हैं और लैंग्वेज साइंस भी हैं, तो you can also explore those things. तो अब हमारे जो नॉर्मल जुबान में है, आज हमारे साथ हिंदी के कुछ कैंडिडेट हैं और हमारे साथ कुछ उर्दू के भी हैं। तो अपने जो भी सब्जेक्ट्स के आपके साथ लग रहा है कि आपको ये ये सब्जेक्ट्स पढ़ने चाहिए, यहाँ पे हम कैसे अप्रोच करें, कौन सा पेपर आपको अटैम्प्ट करनी चाहिए, एग्ज़ाम का क्या वो नेचर रहता है, तो अपना ये इंट्रोडक्शन देंगे और आपको एग्ज़ाम के बारे में बताएंगे, सो that कि you can prepare for 2023।
सबसे पहले तो मैं सौरभ कुमार बिहार से हूँ। इसी साल हिंदी में एडमिशन लिया फर्स्ट ईयर। यहाँ पे बी एम ए साथ चलती है, जिसको IMA कहते हैं हम लोग।
अच्छा, हाँ,
तो पहले मैंने सर्च करना चाहा कि Hyderabad में बी ए चलती है या नहीं चलती है, तो हिंदी का कोई वीडियो नहीं मिला।
अच्छा अच्छा, हाँ
इनका सारा वीडियो मैंने देख लिया, तो हिंदी का कोई मिला ही नहीं। तो फिर भी इन पर बार बार मैसेज करता था कि पता कीजिए पता कीजिए कुछ चले पता।
हाँ हाँ,
तो अपना जानते बहुत प्रयास करते थे, लेकिन फिर भी ये सहमत नहीं रहते थे कि सही है कि गलत है।
लॉकडाउन का समय था उस वक्त थोड़ा तो।
हाँ, तो मैं ट्वेल्थ में पीसीएम से किया हूँ।
हम्म।
उसके बाद
देखिए, from science background he is now going to attend Hindi.
तो मैं पीसीएम से किया।
अप्रोच क्या रखा जाए, एग्जाम का जो वो होता है मार्क्स स्कोर कार्ड जो आपका बनता है, what are the things they add, what should be the approach, क्या अप्रोच रखा जाए, क्या पढ़ा जाए, कैसे मार्क्स कैलकुलेट होता है। जैसे उन्होंने कहा आर्ट्स वालों के लिए जनरल टेस्ट होता है, हम्म। हिंदी का कैसे मार्क्स बनता है फॉर CUET?
हाँ, तो हिंदी का हिंदी का हिंदी का दो पेपर पढ़ना पड़ता है, जनरल टेस्ट और एक हिंदी का पेपर।
अच्छा,
जनरल टेस्ट का पेपर क्वालिफाइंग होता है, उनमें 300 नंबर का होता है, जिनमें सात क्वेश्चन बनानी है आपको, मतलब 35 नंबर से एक क्वेश्चन पाँच मार्क्स रहना था।
ओके ओके,
और आपको जो मेरिट बनेगा वो हिंदी का मार्क्स स्पेशल बनेगा।
अच्छा अच्छा,
लेकिन यहाँ पर दस ही सीट है तो कटऑफ थोड़ा हाई चला जाता है।
तो उसके लिए क्या पढ़ा जाए जो अधिक से अधिक हम लोग नंबर ला पाएँ?
तो ग्रामर में बेसिक चीज़ रहती है संज्ञा सर्वनाम, और अगर पाँच पाँच को डेली याद करते हैं, विलोम शब्द, समानार्थी शब्द, पर्यायवाची शब्द, मुहावरा, पाँच पाँच को डेली याद करेंगे तो दो महीना अभी बहुत हो जाएगी, दो महीना के लिए।
तो हिंदी के लिए अगर आपको कोई अप्रोच करना चाहे तो आपका सुना है आपका एक यूट्यूब चैनल भी है, तो थोड़ा बताएं, लोग आपको वहाँ से भी अप्रोच करें, क्योंकि हिंदी में आप IMA वालों को हेल्प कर सकते हैं।
या हाँ, तो बोलें कि मुझे हिंदी का यहाँ पर बहुत कोर्स, मतलब हिंदी के बारे में पता कर रहे थे तो कुछ नहीं मिला। तो सोचे कि यार हिंदी में इतना कठिनाई हर जगह कैसे हो रही है, तो हिंदी के लिए मुझे कुछ करना चाहिए। तो मैंने अपना एक यूट्यूब चैनल खोला हिंदी के लिए, ताकि आप, आप भी आ सकें, हमारे से जुड़ सकें।
क्या नाम है?
तो मेरा यूट्यूब चैनल का नाम है सुकून ए एस सी यू।
हम्म, मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ जाएंगे और जी हिंदी से रिलेटेड जिन भी फ्रेंड को कठिनाई होगा कमेंट करेंगे या आपको उसका जवाब देंगे और स्पेसिफिक वीडियो का जो डिमांड करेंगे यह भाई आपका मदद करेंगे। अब हिंदी का जिम्मेदारी आपको लेना है, HCU का, जितने भी अपने एरिया के लोग हैं, जितना भी ऑल इंडिया लोग हैं, क्योंकि Hindi is not only specific to Bihar only, Hindi is also studied in Kerala also, Hindi is also studied in Jammu Kashmir also.
हाँ,
तो हिंदी का आपको जिम्मेदारी लेना है। अब हमारे साथ एक और साथी हैं जो कि उर्दू डिपार्टमेंट से हैं, वो अपने बारे में बताएंगे और एग्ज़ाम की यहाँ क्या-क्या खासियत है वो आपको अपने शब्दों में बयां करेंगे।
सबसे पहले तो मैं इस भाई का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, नवनीत भाई का, कि इन्होंने इस चीज़ को मतलब वीडियो बनाते हैं और इससे लोगों को पता चलता है कि आखिर इस यूनिवर्सिटी में हो क्या रहा है, मतलब किस तरह से हम ज्वाइन कर सकते हैं। और इससे क्या होता है कि स्टूडेंट को सुविधा होता है कि हम जाएंगे तो आखिर जाने से पहले हमें कुछ मैसेज मिल जाना चाहिए। तो मैं सबसे पहले इसका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और दूसरी बात यह कहना चाहता हूँ कि जैसे उर्दू वाले, हिंदी वाले और कोई लैंग्वेज वाले स्टूडेंट है तो मैं उससे ये गुजारिश करूँगा कि वो HCU ज़रूर आएँ, क्योंकि यहाँ पे लैंग्वेज वाले जो भी हैं उसके लिए ये होता है कि आप अदर लैंग्वेज का भी सीख सकते हैं, जैसे कि तेलुगु हो गया, मलयालम हो गया और तमिल वगैरह जो हो गए। तो आप इससे एक लैंग्वेज नहीं बल्कि इसके साथ आप अदर लैंग्वेज को आप ऐड कर सकते हैं। तो इससे पह-, मैं यही कहना चाहूँगा। इससे पहले तो, अ, सौरभ भाई ने बता ही दिया कि किस तरह से, अम, हिंदी की तैयारी करनी है।
हिंदी में सौरभ भाई, अब उर्दू आप बताइए।
सेम इस, सेम इसी तरह से उर्दू का भी प्रोसेस है कि आप वाहिद जमा पढ़ें और जैसे पैराग्राफ होता है तो आप पैराग्राफ पढ़ें। पैराग्राफ से आपको क्वेश्चन बनाना होता है, उसमें से तीन पैराग्राफ होता है, उसमें से आपको बनाना होता है, पैराग्राफ पढ़ना है, उसके बाद क्वेश्चन लगाना है। तो आप पैराग्राफ पे ज़्यादा ध्यान दें क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन जो है उसी से सोल्व हो जाते हैं। उसके बाद जो आप पहले पढ़े हुए एट्थ क्लास में पढ़े हुए होंगे या नाइन्थ क्लास टेंथ क्लास तो आप पहले पढ़ चुके हैं, तो आपको इतना अंदाज़ा हो जाएगा कि आप कितने क्वेश्चन लगा सकते हैं। तो जब हाँ
कट ऑफ वगैरह का क्या सीन था, कुछ याद है?
कट ऑफ वगैरह मे-, मेरे मार्क्स तो 187 थे।
कितने आपके मार्क्स थे, मतलब एक आइडिया आ जाएगा जो उनका एडमिशन। आउट ऑफ 300, 400, काफ़ी मतलब, काफ़ी मतलब भाई हाई कट ऑफ जाने वाला है।
हाँ नहीं, वो 200, 200।
दस सीट है ना सब में,
सीट देखिए काफ़ी कम है, 10 सीटें हैं। और मैं दोनों भाइयों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा क्योंकि इन्होंने अपने सब्जेक्ट एक्सपर्टीज़ बता दी हैं। एक लाइन में ये यही बोलेंगे कि जनरल टेस्ट क्वालिफाइंग है, उस पर मिनिमम एफर्ट डालें, कम से कम पढ़ें, साथ ही क्वेश्चंस बनाने हैं, बाकी अपने अपने सब्जेक्ट पे आप लोग बेस्ट दें और कैंपस ज्वाइन करें।
साथ ही क्वेश्चन बनाने तीन सौ क्वेश्चन फेमस।
कैंपस ज्वाइन करने के बाद अपने भाई से मिलें और भाई के साथ फ़ोटो लेकर डालें ताकि आपका भी जूनियर यहाँ आने के लिए प्रेरित हो सके। तो चलिए, मैं आर्ट्स वाले के लिए काफ़ी मतलब किया, अब हो गए हमारे ह्यूमैनिटीज़ वाले। अब अगला जो कड़ी होगा वह हमारा होगा साइंस का, कि how good our HCU department is. चलिए दोनों भाइयों का धन्यवाद, थैंक यू, थैंक यू.